राधे दोस्तों दोस्तों मैं आप, आपको बहुत ही इजी वे में केक बनाना सिखाऊँगी। घर में रखी हुई चीज़ों से बनेगा, ना इसमें ओवन की ज़रूरत है, ना बटर की ज़रूरत है। और और ये देखिए मैं इसको अभी कट करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए मैं कट कर रही हूँ, कितनी आसानी से, कितने सॉफ्टनेस से कट रहा है। और ये बहुत ही खाने में स्वादिष्ट और बहुत ही देखने में भी बहुत ही अच्छा बना। चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं कैसे बनता है। सबसे पहले हमें केक टीन लेना, उसमें एक चम्मच ऑयल डालिए, उसको चारों तरफ से ग्रीस कर लीजिए। आप इसकी जगह बटर भी ले सकते हैं। यदि आप बटर पेपर नहीं बिछा रहे हैं तो थोड़ी सी maida डालिए और maida को चारों तरफ इस तरह से फैला लीजिए और एक्स्ट्रा maida निकाल दीजिए। पहले एक बाउल लीजिए और उसमें स्टेनर लगाइए, उसमें एक कप हमें maida डालनी है। अब इसमें हाफ टी स्पून baking soda डालेंगे और एक teaspoon इसमें baking powder डालेंगे और इसमें एक चम्मच हमने चॉकलेट पाउडर डाला है और 30 ग्राम milk powder डाला है। इन सबको अच्छे से हमने छान लिया है, उनको अच्छे से मिला लीजिए। अब दूसरा बाउल लीजिए, उसमें आधा कप हमें dahi डालना। dahi खट्टा नहीं होना चाहिए और ताज़ा dahi डालिएगा, खट्टा होगा तो केक बहुत खट्टा बनेगा। अब इसमें मैंने आधी कप ही चीनी डाली है और चीनी अपने हिसाब से डालें, जैसा मीठा खाना हो कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसको अच्छी तरह से फेंट लीजिए, इसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं रहने चाहिए। ये इस तरह देखिए मैं फेंट रही हूँ। अब इसमें वन फोर्थ cup oil डालिए। ऑयल कोई भी फ्लेवर का नहीं होना चाहिए। आप रिफाइंड डालें या देसी घी डालें कुछ, या बटर भी डाल सकते हैं। अब इसमें पाँच छः बूंद मैंने vanilla essence के डाल दिया है। अब जो मैंने maida छान कर रखी थी और जो उसमें डाला था उसको थोड़ा थोड़ा करके इसमें अब हम मिला लेते हैं। जिसमें cocoa powder वगैरह सब मिला के रखा था वो इसमें डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह से मिलाइए। ये देखिए बहुत ठीक हो गया है। इसमें मैंने एक कप दूध लिया है, थोड़ा सा इसमें दूध डालकर इसको थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में करेंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा मैंने दूध डाला है अभी और और दूध डालेंगे और इस इसको अच्छा सा बिल्कुल केक के लिए तैयार करेंगे। ये अभी थोड़ा सा ठीक है, इसमें मैं मैं थोड़ा सा दूध और डाल के मिला रही हूँ। और ये देखिए मैंने थोड़ा सा दूध और मिला लिया, इसमें कुछ बूंदे मैंने कलर की डालनी है। ये देखिए पिंक कलर आ गया है इसमें। तो ये पिंक कलर अभी बहुत अच्छा नहीं आया, इसमें मैं थोड़ा सा पिंक कलर और डाल रही हूँ। आप कोई भी कलर का केक बना सकते हैं। दोस्तों ये देखिए मैंने थोड़ा सा सूखा कलर और डाल दिया है।
मेरे पास सूखा कलर था, लेकिन लिक्विड कलर ही इसमें डालें। लिक्विड कलर जल्दी से मिल जाता है और सूखा कलर जब मिलने से रह जाता है तो कहीं कलर कहीं बिना कलर का हो जाता है, तो ये प्रॉब्लम आती है। तो ये मैंने जो केक टिन तैयार किया था, जो इसका एक्स्ट्रा maida वो हटा दिया। अब इस केक टिन पर तैयार हुआ बैटर मैं इसमें डालें। ये देखिए कितना अच्छा रिबन जैसा बन रहा है। बस इसी तरह से हमें केक का बैटर चाहिए, इस बात का ज़रूर से ध्यान है। इससे ज़्यादा ना गीला होना चाहिए ना ज़्यादा थिक होना चाहिए। तो अब हम के, टी, केक टीन को दो चार बार ऐसे ही पटकेंगे जिसमें इसमें एयर बबल्स ना हो। एयर बबल्स हो जाएंगी तो केक spongy जैसा नहीं बनेगा। चलिए ये देखिए मैंने एक कढ़ाई पहले से प्री हीट होने के लिए रख दी थी, उसमें एक स्टैंड रखा, इसके ऊपर मैं एक केक टीन रख दे रही हूँ और इसको ढक दे रही हूँ। और फिर जब तक केक बन बन कर तैयार होगा तब तक मैं देखिए मैंने पाँच छः ब्रेड लिए हैं। मेरे पास घर में cream नहीं थी तो हम cream का लुक देने के लिए मैंने करीब छः ब्रेड ले ली। इसकी किनारे की जो ये लाल वाली हिस्सा रहता है इसको मैं निकाल देती हूँ। इसको आप फेंकिएगा मत, इसका आप ब्रेड क्रम्स बना के रख लीजिएगा, कभी कटलेट वगैरह बनाने में बहुत काम आते हैं। तो ये मैंने पाँच छः जो ब्रेड ली थी इनको छोटा छोटा सा हम तोड़ लेंगे और मिक्सी ग्राइंडर में इसको डालकर इसको एक बार चल एक दो बार चला लेंगे, जिससे ये महीन ब्रेड क्रम्स बन जाएंगे। मैंने लाल हिस्सा इसलिए निकाल लिया कि ये इसका रंग नहीं अच्छा आएगा। तो ये देखिए मैंने सारे ब्रेड तोड़कर मिक्सी ग्राइंडर में डाल लिए हैं और इसको महीन सा इसको पीस लेंगे। ये देखिए ब्रेड क्रम्स बनकर तैयार हो गए हैं महीन से। अब हम करीब डेढ़ गिलास मैंने दूध लिया है, एक भगोने पर गैस पर चढ़ा दिया है और इस इसको खोलने में अब हमने इसमें पाँच छः चम्मच चीनी भी डाल दी है। तो चीनी डाल के ही चढ़ाया था और थोड़ी कम थी तो इसलिए और डाली। तो अब ये जब खौलने लगे, जो ब्रेड क्रम्स बनाए थे वो इसमें एक एक दो दो चम्मच करके डालते रहिए। और ये देखिए काफ़ी ठीक होने लगा है और इसको लेकिन बराबर चलाते रखिए रखिएगा क्योंकि ब्रेड क्रम्स हैं ये लग भी सकते हैं नीचे से। तो इसको हर दो मिनट तीन मिनट में आप इसको नीचे से चलाते रहिएगा। ये देखिए काफ़ी ठीक हो गया है और बिल्कुल हमको ऐसे चाहिए जैसे cream तैयार हो जाती है, बस इतना ही ठीक हमको चाहिए। और जब ये आपका बिल्कुल बनकर तैयार हो जाए तो गैस बंद कर सकते हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये काफ़ी ठीक जैसा हो गया है और ये तैयार एक तरह से तैयार ही है। और जब इसको गैस बंद कर दें तो जब ठंडा हो जाए तो इसको एक बार मिक्सी में और चला लीजिएगा और बिल्कुल ये बिल्कुल एकदम स्मूथ जैसा बनकर तैयार हो जाएगा। और फिर इसको फ्रिज में ठंडा होने के बाद रख दीजिएगा। चलिए हम आगे की रेसिपी देखते हैं। ये देखिए मेरा केक बनकर बिल्कुल तैयार हो गया। करीब इसमें पैंतीस से चालीस मिनट लगे हैं और गैस को धीमी ही रखी थी और ये देखिए मैंने चाकू डाल कर देखा तो ये बिल्कुल चाकू एकदम साफ बिल्कुल निकल रही थी। मैंने गैस को बंद कर दिया है और लेकिन अभी उसी में रखे रहते हैं। तो अब ये देखिए ठंडा हो गया तो मैंने निकाला। ये देखिए कितना स्पॉन्जी बनकर तैयार हुआ है। अब मैं ये किनारे भी इसने छोड़ दिए हैं तो ये आराम से निकल जाएगा। अब ये देखिए मैंने चाकू भी नहीं लगाई, कितने आराम से ये निकल आया। ये देखिए कितना स्पॉन्जी बना, ये मैं आपको दिखा दिखा रही हूँ। और ये बहुत ही जालीदार, बहुत ही अच्छा बना हुआ है। अब ये जो ऊपर का हिस्सा जो फूला फूला अलग से दिख रहा है, इसको मैं एक चाकू, घर की चाकू से ही आराम से निकाल ले रही हूँ। मेरे पास कोई स्पेशल चीज़ नहीं है केक केक बनाने के लिए, मैं बिल्कुल अपने घर की ही चीज़ों से केक बना रही हूँ। ये भी जो मैंने नीचे हिस्सा रखा है, ये जिसमें मैंने केक रखा है वो भी मेरा चकला है, स्टील का चकला था, उसमें नीचे मैंने एक बर्तन रख लिया, उसके ऊपर रख कर ही आराम से बना रही हूँ। इसी तरह आपके पास कोई बर्तन हो तो गिलास या किसी डिब्बे के ऊपर रख लीजिए, आराम से बना लीजिए, आपको किसी चीज़ ज़रूरत नहीं। ये देखिए मैंने ऊपरी का हिस्सा निकाल दिया, ये देखिए कितना जाली जैसा बनकर तैयार है बिल्कुल। और चलिए अब इसको हम आ, ये जो हमने ऊपर का हिस्सा काटा उससे मैंने एक कटोरी से इस तरह से ये काट लिया है। मैंने दो काट लिए, लेकिन एक की ही ज़रूरत थी, इसलिए दो काट लिए। अब ये जो बचा हुआ हिस्सा है इसका मैं हाथ से मिक्स कर लूँगी, एकदम तोड़ दूँगी और इसको मिक्सी में ज़रूर से चला लूँगी और थोड़ा सा इसमें मैं चुकंदर का रस डालकर मिक्सी में चला लूँगी, जिससे बिल्कुल लाल लाल हो जाए। अब ये जो केक का है ये एक हिस्सा मैं और काट रही हूँ। देखिए घर की चाकू से ही काट रही हूँ, मेरे पास कोई स्पेशल चाकू नहीं है, मैं घर की चाकू से काट रही हूँ। और बहुत ही आराम से काटिएगा, बहुत ही सॉफ्ट है ना, तो टूटने का भी बड़ा डर रहता है, क्योंकि क्योंकि मेरे पास कोई केक काटने वाली चाकू वगैरह नहीं। ये देखिए मैंने दो हिस्से में इसको काट लिया है, कितना मुलायम है बिल्कुल, एक हाथ से पकड़ें तो शायद ये टूट भी जाए। ये मैंने ब्रेड से जो क्रीम बैटर बनाया है, ये देखिए कितना स्मूथ, कितना चिकना बनाई, क्योंकि मैंने इसको मिक्सी में चलाने के बाद फ्रिज में रख दिया था। मैं ये एक लेयर पर इसको इस तरह से अच्छे से बिछा रही हूँ और फिर इसके बाद दूसरा केक रख दिया, फिर इसके ऊपर मैं ये बिछा रही हूँ। आप केक की कोई भी डिज़ाइन दे सकते हैं, मेरी जो समझ में आया मैंने वो डिज़ाइन दी। दोस्तों देखिए घर की चीज़ों से कितना आसान है केक बना बनाना। जब मनाए तब आप घर की चीज़ों से बना सकते हैं, कोई भी टेंशन वाला काम नहीं कि क्रीम नहीं है, इसको फेंटना है, क्या करना, बड़ी आसान तरीके से बन जाता है। ये देखिए जो ऊपर का हिस्सा मैंने बचाया था उसको मिक्सी में पीस लिया, इसमें चुकंदर का रस डालकर मैंने पीसा तो ये इसका कलर बहुत ही अच्छा आ गया है। तो मैं आपको ये सजेशन देती हूँ, अंदर कलर यदि आप केक बनाने में कलर करना यूज़ करके चुकंदर के रस का ही यूज़ कीजिए।
और ये देखिए कितना बढ़िया कलर है, ये मैं इस तरह से इसको सजा रही हूँ। जो नीचे एक्स्ट्रा जो गिर रहा है, उसको आप बाद में इसको साफ़ कर लीजिएगा। चलिए देखिए मैंने जो बीच का हिस्सा, ये गोल हिस्सा काटा था, इसको मैंने बीच में रख दिया। इसके मैंने लौंग से दो आँखें बना दी और जो ये मटेरियल था उसको चिकना करके बस उसका मुस्कान वाला चेहरा लगा दिया। ये देखिए केक बनकर तैयार है। अब इसको मैं मेरे पास सिल्वर बॉल थी, मैं उससे थोड़ा सा इसको और सजा रही हूँ।
इसको रंग बिरंगे जैम से, बिस्किट वगैरह से किसी चीज़ से भी सजा सकते हैं। और आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर से कमेंट करके बतलाइएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा घर की बनी चीज़ों से और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ये देखिए केक बनकर तैयार है। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिएगा। क्रिसमस में इसी तरह केक बनाइएगा। चलिए अगली वीडियो मिलते हैं। राधे राधे।